तिर्थंकर को दिख्षा लेते ही सैयम के प्रभाव से प्राप्त होने वाली अश्ट सिद्धियों का थोकड़ा नमबर एक बुद्धी ग्यान रिद्धी प्रगट होती है अर्थात मन पर्यों ग्यान प्रगट होता है नमबर दो चारन जहां चाहे वहां गमन करने की शक्ति प्राप्त होती है नमबर तीन वैक्रिय शरीर के विवीद रूप बनाने की शक्ति प्राप्त होती है नमबर चार तप जिसमें कठिन तप करने की शक्ति प्राप्त होती है नमबर पाच बल जिसके कारण मन वचन काया का बल प्राप्त होता है नमबर छे अउशधी जिसके द्वारा शरीर को स्पर्श की हुई हवा से लोगों के रोग दूर होते हैं नमबर साथ रस जिसके बल से लूखा सुखा भोजन रसमय और पोश्टिक बन जाता है अक्षिन महानस लबधी जिसके प्रभाव से भोजन सामगरी कम नहीं होती है घर्टी नहीं है ये अश्ट सिधिया तिर्थांकर के सयम के प्रभाव से प्रगठ होती है